हेलो एवरीवन, तो भाई आज हम अपनी एक कोर्स की सबसे छोटी पर सबसे डीप पोएम स्टार्ट करने वाले हैं, जिसके एक एक वर्ड का बड़ा डीप मीनिंग है। और पोएम का नाम आपको यहाँ दिख ही रहा है, aunt jennifer's tiger, जो कि लिखी है adrienne rich ने। तो पोएम के एक्सप्लेनेशन से स्टार्ट करते हुए, Aunt Jennifer's tigers prance across a screen. अब यहाँ पे एक चीज देखने वाली है जो सबसे स्टार्टिंग के दो वर्ड्स है, आंट जेनिफर। अब यहाँ पे आप सोच रहे हो कि यहाँ पे इतनी खास बात क्या है। यार एक चीज यहाँ ऑब्जर्व करने वाली है कि पोएट ने कितनी ब्यूटीफुली आंट जेनिफर का नाम लेके उस टॉपिक को इंट्रोड्यूस कर दिया। पोएट ने ये नहीं कहा my aunt Jennifer, या पोएट ने पहले आंट जेनिफर का डिस्क्रिप्शन नहीं दिया है, उसके बारे में कुछ बताया नहीं उनके बारे में। उन्होंने बस सिंपल बोल दिया आंट जेनिफर। जैसे आंट जेनिफर को आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं, हम पर्सनली जानते हैं जेनिफर को, और वो हमारी भी आंट है। तो बड़े अच्छे से पोएट ने इंट्रोड्यूस किया आंट जेनिफर को। अब यहाँ पे नेक्स्ट चीज जो देखने वाली है वो अपोस्ट्रोफी एस और टाइगर्स। मतलब क्या है, ये जो टाइगर्स हैं ये आंट जेनिफर की प्रॉपर्टी है, आंट जेनिफर को बिलोंग करते हैं। आगे क्या लिखा है, Aunt Jennifer tigers prance across a screen. सबसे पहले समझते हैं प्रांस का क्या मतलब होता है। प्रांस का देखो मतलब होता है वॉक करना, थोड़ा उछलते हुए वॉक करना, थोड़ा कॉन्फिडेंस और थोड़ी खुशी के साथ वॉक करना। जैसे कि ये लड़की यहाँ वॉक तो कर रही है, पर भाई थोड़ा उछलते हुए, थोड़ा लहराते हुए, थोड़े कॉन्फिडेंस और खुशी के साथ यहाँ पे वॉक कर रही है वो। और इसी तरीके से ये जो हॉर्स है, मैं यहाँ पे एक चीज बस क्लियर करना चाहता हूं, प्रांस का मतलब भागना नहीं होता। जैसे ये हॉर्स वॉक कर रहा है पर थोड़ा उछल के वॉक कर रहा है, इसे हम कहते हैं प्रांसिंग। तो ये जो टाइगर्स हैं ये प्रांस कर रहे हैं, खुशी से थोड़ा वॉक कर रहे हैं उछलते उछलते अक्रॉस अ स्क्रीन। अब ये स्क्रीन क्या है, देखो यार आप में से कई लोगों को ऑलरेडी पता होगा एम्ब्रॉयडरी क्या होती है। एम्ब्रॉयडरी को हम हिंदी में कढ़ाई भी कहते हैं। बेसिकली जब हम किसी कपड़े के ऊपर नीडल, सुई और धागे से डिजाइन बनाते हैं अलग अलग, उसे कहते हैं एम्ब्रॉयडरी। और इसका स्क्रीन का भी यहाँ पे क्या मतलब है, ये देखो होता क्या है। देखो प्रोफेशनल जो एम्ब्रॉयडरी के वर्कर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो एक फ्रेम लेते हैं, इस फ्रेम में कपड़े को स्ट्रेच करके लगा देते हैं और एक ऊपर जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो इस स्क्रू से इस फ्रेम को टाइट कर देते हैं, ताकि जो ये क्लॉथ है ये स्ट्रेच होके इस फ्रेम में फंसा रहता है और इस पे आप डिजाइनिंग कर सकते हो। इस पे बेसिकली कोई सिलवट्टे नहीं आते हैं, फोल्ड नहीं होता ये जो एकदम स्ट्रेच हुआ हुआ है। अब ये फ्रेम के स्ट्रेच कैसे होता है, फंसता कैसे है, ऑब्वियसली हमारा matter of matter of concern नहीं है, बट अगर आपको फिर भी जानना है तो दो तीन मिनट की यूट्यूब वीडियोस आपको आराम से मिल जाएंगी। सर्च कर लो यूट्यूब पे जाके how to frame cloth in embroidery frame.
तो ऐसा कुछ जाके सर्च करो, आपको आराम से मिल जाएगा। तो होता क्या है, जब हम इस फ्रेम में फंसा देते हैं क्लोथ को, तो हम फिर उस पे नीडल सुई धागे से हम ऐसे कोई भी तरीके, ऐसी या किसी भी तरीके की हम इस पे डिजाइनिंग कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे क्या है, Aunt Jennifer tigers prance across screen, यानी आंट जेनिफर के जो टाइगर हैं वो बेसिकली उनके द्वारा बनाया गया सिंपल एक कढ़ाई का डिजाइन है एक कपड़े के ऊपर। तो वो जो टाइगर है बेसिकली उन्होंने जो बनाए हैं टाइगर, उन्होंने जो सुई धागे से एम्ब्रॉयडरी करे हैं, वो टाइगर उछल रहे हैं, उछलते हुए चल रहे हैं उस क्लॉथ पे। अब आगे क्या कहा गया है, bright topaz denizens of a world of green. Tigers की बात करी गई है और यहाँ पे बड़ी खतरनाक वोकैबुलरी फेंकी गई है। चलो पहले वर्ड्स का मतलब देखते हैं। टोपाज का क्या मतलब होता है? बेसिकली टोपाज होता है एक स्टोन होता है, इस तरीके का स्टोन होता है और वो बहुत शाइनी होता है, चमकता है। और जैसे कि आप इस स्टोन का कलर भी देख सकते हो, टाइगर्स का भी कलर कुछ ऐसा ही होता है, गोल्डन तरीके का, थोड़ा लाइट गोल्डन तरीके का। तो टाइगर्स को यहाँ पे सबसे पहले क्या गया, कहा गया है, टाइगर्स जो है वो ब्राइट टोपाज है, चमकते हुए हैं टोपाज की तरह, टोपाज के पत्थर की तरह है, और वो denizen of a world of green है। डेनिजन का क्या मतलब होता है? डेनिजन का मतलब होता है नेटिव होना किसी जगह का। अब नेटिव का क्या मतलब होता है भाई, जैसे मैं दिल्ली में रहता हूं तो मैं दिल्ली का नेटिव हूं, मैं दिल्ली से बिलोंग करता हूं, मैं दिल्ली का डेनिजन हूं। तो जो टाइगर्स हैं वो डेनिजन है, नेटिव है, कहां के? वर्ल्ड ऑफ ग्रीन के। सिंपल वर्ल्ड ऑफ ग्रीन का क्या मतलब है भाई? फॉरेस्ट के वो डेनिजन्स हैं। तो अब यहां पे देखने वाली क्या बात है, ऑल्दो ये टाइगर सिर्फ एक एम्ब्रॉयडरी का डिजाइन है कपड़े पे बने हुए, पर हम यहाँ पे देखो कितना हम इंटेंसली उन्हें परसोनिफाई कर रहे हैं। हमने उन टाइगर्स को सिर्फ एक कढ़ाई के डिजाइन को ब्राइट टोपाज कहा, फिर हमने उनको इमेजिन किया उस कढ़ाई के कपड़े के ऊपर, उस कपड़े के ऊपर कि denizen of of a world of green में है वो। तो हम उन टाइगर्स को बहुत ज्यादा रियल वर्ल्ड में रियलिस्टिकली सोच रहे हैं, हम उन्हें परसोनिफाई कर रहे हैं सिर्फ एक एम्ब्रॉयडरी को। ऐसा क्यों है ये आपको पोएम के एंड तक आते आते समझ में आ जाएगा। आगे क्या कहा गया है, they do not fear the men beneath the tree. मतलब क्या है, इन टाइगर्स को जो हम वर्ल्ड ऑफ ग्रीन में सोच रहे हैं वहां पे ट्रीज हैं और उन ट्री के पीछे खड़े हैं मेन जो कि प्लान कर रहे हैं कैसे इन टाइगर्स को मारा जाए या नुकसान पहुंचाया जाए। पर इन टाइगर्स को उन मेन, उन आदमियों का, उन मेल्स का कोई डर नहीं है, चाहे वो कितनी ही प्लानिंग कर ले। अब यहाँ पे मेन को, मेल्स को क्यों स्पेसिफिकली टारगेट किया गया है, ये भी चीज आपको पोएम के एंड तक समझ में आएगी। आगे क्या कहा गया है, दे पी दे पेस In a sleek chivalric certainty. जो टाइगर्स हैं, अब यहाँ पे दोबारा खतरनाक वोकैबुलरी फेंकी गई है, पहले वोकैबुलरी को समझते हैं। दे पेस, यानी टाइगर्स जो हैं वो चल रहे हैं स्लीक शिवलरिक सर्टेनिटी के साथ। अब सबसे पहले समझते हैं शिवलरिक क्या होता है। देखो यार, जो एंशिएंट टाइम के नाइट्स होते थे, एंशिएंट टाइम्स के योद्धा थे, उन्हें नाइट्स कहा जाता था। और आपने ये फोटो में जो नाइट है इसको कई मूवीज और शोज में देखा होगा। बेसिकली इन नाइट्स के कोड ऑफ ऑनर को शिवलरिक कहा कहा जाता था। अब कोड ऑफ ऑनर क्या होता है कि कोई ग्रुप ऑफ पीपल चीजें जैसे करते हैं उसको कोड ऑफ ऑनर कहा जाता है। जैसे लॉयर्स जो हैं उनका कोड ऑफ ऑनर क्या है कि भाई जो जज है उसे my Lord या your honour कह के वो बोलते हैं, तो ये उनका कोड ऑफ ऑनर है, चीजें करने का तरीका है। अब ये जो नाइट्स थे इनका चीजें करने का क्या तरीका था? इनका तरीका था भाई ये हर चीज बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ करते थे, डिसाइसिवनेस के साथ करते थे, और ये लोगों को बहुत कर्टेशियसली, बहुत अच्छे से डील किया करते थे। तो ये जो टाइगर्स हैं ये जो चल रहे हैं ये शिवलरिक सर्टेनिटी यानी पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, डिसाइसिवनेस के साथ चल रहे हैं, इनको कोई भी डाउट नहीं है अपने एक्शन के ऊपर। और स्लीक का मतलब क्या होता है? स्लीक का मतलब होता है स्मूथ। तो अब ये तीन वर्ड्स का मोटा मोटा क्या मतलब हुआ कि ये टाइगर्स चल रहे हैं बिल्कुल स्मूथली, यानी इनके कदम कोई डगमगा नहीं रहे, कोई भी डाउट नहीं है इनको अपने स्टेप्स पे, और ये अपने काम को जो कर रहे हैं, अपनी मूवमेंट जो कर रहे हैं वो पूरे कॉन्फिडेंस और पूरी सर्टेनिटी के साथ कर रहे हैं। तो अब आगे बढ़ते हुए अगले स्टैंजा में हम पढ़ेंगे कि आंट जेनिफर के अभी करंट क्या हालात हैं। तो अब यहां पे क्या कहा गया है, Aunt Jennifer's fingers fluttering through her wool. Fluttering का क्या मतलब होता है? फ्लटरिंग का मतलब होता है कांपना। आंट जेनिफर की जो फिंगर्स हैं वो अपनी वूल को, जिससे वो एम्ब्रॉयडरी कर रही है, डिजाइन बना रही हैं, उसको संभालते हुए, उसको यूज करते हुए कांप रही हैं। Find even ivory needle hard to pull, और उनके लिए अपनी नीडल तक को खींचना, उस क्लॉथ के अक्रॉस डिजाइन को बनाने के लिए उस नीडल को खींचना भी उनके लिए बड़ा मुश्किल है, उन्हें हार्ड लग रहा है। आइवरी का क्या मतलब होता है? देखो, जब हम एलिफेंट के टस्क या फिर सींग से कोई प्रोडक्ट को बनाते हैं उसे हम आइवरी कहते हैं। तो आइवरी नीडल का क्या मतलब हुआ कि जो नीडल है वो एलिफेंट के टस्क से बनाई गई है, उसके सींग से बनाई गई है। तो आंट जेनिफर के लिए वूल संभालने में उनके हाथ कांप रहे हैं और उनके लिए नीडल खींचना भी बड़ा मुश्किल है। अभी तक हमें ये नहीं पता कि क्यों आंट जेनिफर इतने पेन में है, क्यों उनके लिए चीजें इतनी मुश्किल है। अगली लाइन में हम मेन मुद्दा अब डिस्कस करेंगे कि क्या दिक्कत है आंट जेनिफर की लाइफ में। The massive weight of uncle's wedding band.
sits heavily upon Aunt Jennifer's hand. यहां पे अब हमें मेन चीज पता चली है कि अंकल का जो वेडिंग बैंड था, अब यहाँ पे दोबारा अपॉस्ट्रोफी एस है, तो यानी जो वेडिंग बैंड है वो अंकल को बिलोंग करता है। फॉरेन में क्या होता है भाई, शादी के बाद आप जो दुल्हन है उसे एक वेडिंग बैंड पहनाया जाता है, और आंट जेनिफर के लिए वो वेडिंग बैंड एक हथकड़ी से कम नहीं है। तो आंट जो अंकल का, हमारे अंकल का जो वेडिंग बैंड है उसका वेट जो है वो बहुत मैसिव है। इस वर्ड को देखो, बहुत मैसिव वेट है, और वो आज भी आंट जेनिफर के हाथ पे हेवीली बहुत भारी बन के बैठा हुआ है। अब ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे ये नहीं कहना चाहता कि उसका वेट जो है वो लिटरली हैवी है। यहाँ पे क्या सिग्निफाई करना चाहता है जो हमारा पोएट है वो, कि जो अंकल से शादी हुई है आंट की, वो शादी आंट के लिए हमारी एक हॉरर से कम नहीं है, एक टेरिफाइंग एक्सपीरियंस से कम नहीं है। हमें नहीं पता कि अंकल ने आंट को फिजिकली अब्यूज किया है या इमोशनली अब्यूज किया गया है, उनके साथ क्या हुआ है हमें ये नहीं पता, पर हाँ हमें ये पता है कि आंट जेनिफर की फिंगर्स कांपती हैं, उनके लिए नीडल तक पुल करना मुश्किल है। उनके जो वेडिंग बैंड था उसका वेट जो है आंट को बहुत मैसिव, बहुत भयंकर लगता है, और आज भी वो भारी सा बैंड जो है वो आंट के हाथों पे बंधा हुआ है। तो मतलब हमारी आंट बहुत पेन फील कर रही हैं अपने अंकल की शादी के साथ। अब हमें लास्ट स्टैंजा में पोएट इमेजिन करवाएंगी कि क्या सिनेरियो होगा जब आंट जेनिफर की डेथ होगी। When Aunt Jennifer is dead, her terrified hands will lie still ringed with the ordeals she was mastered by. मतलब क्या है, उनकी डेथ पे उनके डरे हुए हाथ, उनके कांपते हुए डरते हुए हाथ बेजान होके उनकी बॉडी पे होंगे, still ringed with the ordeals she was mastered by. Ordeals का क्या मतलब होता है? लाइफ के आपके बहुत बुरे एक्सपीरियंस जो बहुत लंबे समय तक चले हों। तो मतलब क्या है, जब आंट जेनिफर की डेथ होगी उनके हाथ तब भी रिंग्ड होंगे, बंधे हुए होंगे उन बुरे एक्सपीरियंसेस से जिनसे उनको मास्टर किया गया अंकल के द्वारा। अब मास्टर को यहाँ पे थोड़ा सा, मास्टर जो वर्ड है ना वो एक स्लेव और स्लेव ओनर के रिलेशनशिप को जताता है, जैसे कि यहाँ पे इस पिक्चर में है। ऑब्वियसली आंट जेनिफर के साथ शायद ऐसा बर्ताव ना किया गया हो, पर यहाँ पे मेन मुद्दा यार क्या है कि जब आंट जेनिफर की डेथ होगी तब तक अंकल उनके साथ रहेंगे, उनकी लाइफ में वो हॉरर, वो टेरर, वो दुख, वो दर्द बनाए रखेंगे और उनकी जिंदगी जो है Aunt Jennifer की हमें यहाँ पे एक चीज जानने को पता चली है कि उनकी डेथ तक उनकी जिंदगी में दुख भरा हुआ है और उनकी जिंदगी जो है अंकल ने बर्बाद कर दी है, उनको मास्टर करके और उनको उन ऑडियल से बांध के। अब यहाँ जो स्टिल रिंग्ड है वो सिर्फ उनके हाथों को नहीं दर्शाना चाहता, all the word ringed use किया गया है पर वो उनके हाथ या उनकी उंगलियों को नहीं दर्शाना चाहता, ये दर्शाना चाहता है एक्चुअल में आंट जेनिफर की पूरी कंप्लीट लाइफ को, उनकी डेथ तक, उस टेरर को जो उनके हाथों में उनके मरने के बाद भी बचा हुआ है, जो अंकल ने उनकी लाइफ में जुल्म ढाए हैं। और यार अगर हम सोचें, शायद हम अपनी लाइफ में एक आंट जेनिफर को जानते हैं और एक अंकल को जानते हैं जो हमारी आंट को तड़पाते हैं। The tigers in the panel that she made, मतलब जो टाइगर्स आंट जेनिफर ने कढ़ाई करे थे, एम्ब्रॉयडरी करे थे क्लॉथ के ऊपर, will go on prancing, जिसका मतलब मैंने बता ही दिया था, प्राउड एंड अनअफ्रेड, मतलब गर्व से भरे हुए, जिन्हें किसी का भी डर नहीं है, वो टाइगर्स जिंदगी भर हमेशा के लिए उस क्लॉथ पे बने रहेंगे। अब देखो यहाँ पे मैं फर्स्ट स्टैंजा की तरफ जाके आपको इस पोएम के एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूँ। फर्स्ट पैराग्राफ में या स्टैंजा में क्यों टाइगर्स को इतना ज्यादा पर्सोनिफाई किया गया था, क्यों उन्हें इतना ब्यूटीफुल और क्यों उन्हें इतना बहादुर बताया गया था? क्योंकि देखो आंट जेनिफर के लिए जो टाइगर्स उन्होंने बनाए वो एक तरीके से उनके लिए आइडल थे। और हम एक चीज समझो, हमारी लाइफ में भी यही होता है, हम उन लोगों या उन चीजों को अपना आइडल मानते हैं जो कि जिनके जैसा हम बनना चाहते हैं, जो कि हमारे फियर से जीत चुके हैं, जिनके अंदर हमारे जैसे फियर्स बिल्कुल भी नहीं है। अब आंट जेनिफर की जो लाइफ थी, उनकी लाइफ में सबसे बड़ा क्या फियर था? मेन का, आदमी का डर। और जो टाइगर्स हैं, not fear the man beneath the trees, उन्हें किसी भी आदमी का डर नहीं है, वो बिल्कुल अनअफ्रेड हैं, वो बहुत शिवलरिक हैं, बहुत स्मूथ वॉक करते हैं, कॉन्फिडेंस है उनकी लाइफ में, और उनकी लाइफ में पावर है जो पावर आंट जेनिफर को अपनी लाइफ में कभी नहीं मिली। तो यहाँ पे हमारी पोएम ये कहना चाहती है। अब भाई मैं बस वीडियो एंड करते हुए आप लोगों से हमारे एजुकेटर्स ऑन यूट्यूब का एक सीक्रेट बताना चाहता हूँ। भाई मैं पहले भी बता चुका हूँ ये बात, हमारी ये पंद्रह मिनट की वीडियो में कम से कम पाँच से दस घंटे का प्रोडक्शन टाइम लगता है। और यार तुम्हारे सिर्फ और सिर्फ कमेंट्स ही हैं जो हमें बता सकते हैं कि भाई हम जो काम कर रहे हैं वो ठीक है और आपको ऐसा काम चाहिए या नहीं चाहिए। तो भाई शर्माना मत, नीचे जाओ, कमेंट से सेक्शन भर दो, तुम्हें वीडियो पसंद आई या नहीं आई, घबराओ मत, जो मन में है लिख डालो। तो bye guys and best of luck.